नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समाचार में बात करते हैं अब तक की बड़ी ख़वरों की हेडली ने बया की मुंबई हमले की साज़िश की पूरी कहानी पाकिस्तानी अमेरिकी आतंकी डेविट कोलमन हेडली ने साल 2008 के मुंबई हमले की पूरी साज़िश से परदा उठाया उसने अदालत को ये बताया कि किस तरह पाकिस्तान सरजमी पर साज़िश रची गई और दो नाकाम कोशिशों के बाद 10 आतंक वादियों ने इस शहर में आतंक का खेल खेला हेडली के अनुसार इस पूरी साज़िश में पाकिस्तानी खूफिया एजिंसी आईएसाई के तीन अधिकारियों की प्रत्यक्ष भूमिका थी मुंबई हमले में अपनी भूमिका को लेकर अमेरिका में 35 साल की सजा काट रहे हेडली ने विशेश नयाधिश जीए सनप के समक्ष वीडियो लिंक के जरिए करीब 5.5 खंटे तक कवाही दी मुंबई हमलों में 176 लोगों की मौत हो गए थी सियाचीन ग्लेशियर के 25 फूट नीचे जिन्दा मिला सैनिक सियाचीन हिम्नग में हिम्स खलन के बाद 25 फूट मोटी बर्फ के परत के नीचे दबा सेना का एक जवान चमतकारिक रूप से 6 दिनों बाद जिन्दा मिला उसकी हालत कमभीर है उत्तरी सैनिक कमांडर लेटिनेंट जनरल डियस हुड़ा ने बताया कि ये एक चमतकारिक बचाव अभियान था आज सुबह लॉंस नायक हनामन थापा को आरार अस्पताल ले जाने के लिए सभी प्रयास किये गए उन्होंने बताया कि अब तक 5 शव बरामत किये जा चुके हैं और 4 की पहचान हो चुकी है दुखत है कि अन्य सैनिक हमारे साथ नहीं है बोतल बंद पानी की तरह बिक रही है हवा जहां अलग-अलग नाम से बोतल बंद पानी दुनिया भर में बिक रहा है वायू प्रदूशन का कहर चेल रहे बीजिंग और चीन के कुछ प्रमुक शहरों में बोतल बंद हवा बेची जा रही है यकिन करें 27 साल के लियो डे वाट्स ब्रिटेन के ग्रामाचलों की हवा बोतल में बंद कर धनी चीनियों को धडलने से बेच रहे हैं उन्होंने एक बोतल की कीमत तकरीबन 7800 रुपए रखी है और अब तक लाखो रुपए बटोर चुके हैं देवाट्स केयते हैं कि 580 मिली लीटर के शीशे के जार में हवा बीजिंग और शंखाई जैसे वायू प्रदूशन से जूच रहे चीनी महानगरों में धडलने से बिक रही है